highlights या प्रोटीन, क्या पहले करोगे, प्रोटीन ट्रीटमेंट या हाईलाइटिंग करोगे? तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम करेंगे हाईलाइटिंग, keratin Treatment प्लस हम करेंगे HAIRCUT भी। Hey everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Sikha, welcome to Sikha's Makeover. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो होने वाली है बहुत इंटरेस्टिंग beginners के लिए स्पेशली, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सारी कुछ सब कुछ एकदम डिटेल में बताने वाली हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे लेंथ जो है मेरी है क्लाइंट की इस तरह की है, मतलब थोड़ी लंबी लेंथ थी। इनको करवाना था कट, HAIRCUT करके इनको एकदम शोल्डर लेंथ छोटा सा करना था बाल, तो मैंने यहाँ पे कर दिया HAIRCUT. बहुत ही प्यारा सा HAIRCUT आया है ये। आप मेरे HAIRCUT के वीडियोज़ में देख सकते हो कि कैसे इस तरह के HAIRCUT करना है, बहुत सारे HAIRCUT के ट्यूटोरियल है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कर दिया था HAIRCUT और उसके बाद हम करेंगे यहाँ पे हेयर वॉश। किसी भी प्रोफेशनल शैम्पू जो आप यूज़ करते हो, let it be clarifying और प्योरीफाइंग, आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने डबल शैम्पू किया था और डबल शैम्पू करके इस तरह से झाग बना के ना, लेदर बना के आपको छोड़ना है पाँच मिनट। एंड then हम चलेंगे hair को ड्राई कर, करने के लिए। यहाँ पे मैंने अच्छे से टॉवल ड्राई कर लिया और टॉवल ड्राई करने के बाद अच्छे से हम करेंगे ब्लो ड्राई। फ्रेंड्स, आपको बहुत दिक्कत आती होगी कि जब भी हम keratin करें या highlights करें तो कौन सी चीज़ पहले करें। तो आज मैं क्लियर बता रही हूँ आपको कि आपको हमेशा ही पहले keratin नहीं करना है, पहले highlights करना है। फ्रेंड्स, जब भी आप हाईलाइट keratin करने के बाद highlights करते हो तो highlights आपके keratin को पूरा निकाल देता है, इसलिए सबसे पहले आपको highlights ही करना होता है, keratin बाद में हम करते हैं, जिससे हमारे जो कलर हमने किया है, highlights किया है, वो लॉक होता है। तो सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पे 20 वॉल्यूम, थोड़ा सा ही मैंने 20 वॉल्यूम लिया है। इसमें ऐड करेंगे हम 40 वॉल्यूम, क्योंकि मेरे पास 30 नहीं है तो मैं दोनों को मिक्स करूँगी। और थोड़ा सा यहाँ पे ना ज़्यादा मैंने 30 नहीं, अराउंड 40 ही मैंने रखा था, क्योंकि 40 का वॉल्यूम मैंने यहाँ पे ज़्यादा लिया है। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पे ब्लॉन्डर पाउडर, स्टिक्स का ब्लॉन्डर मैं यूज़ करूँगी। और रेशियो जो होगी दोनों की होगी वन इस टू वन। अच्छे से मिक्स करना है, दाना वगैरह बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। बहुत ही अच्छे से आपको दोनों को मिक्स कर लेना है। मिक्सिंग में बहुत ज़्यादा मतलब जो beginners होता है ना वो गड़बड़ करते हैं कि मिक्सिंग अच्छे से नहीं करते, तो आपको यहाँ पे मिक्स बहुत अच्छे से करना है, पार्टिकल्स वगैरह ज़रा सा भी नहीं रहना चाहिए। यहाँ पे hair जो है वो हिना कोटेड hair है, कुछ ही दिन पहले इन्होंने हिना करवाया था और इनको जो कलर चाहिए था ना वो थोड़ा सा कॉपर स्टोन में चाहिए था। तो हम देखिए आप कैसे करते हैं, क्योंकि इस तरह के हिना कोटेड hair में कलर जल्दी से मतलब उभर के नहीं आता है, तो हम पहले करेंगे प्री लाइटनिंग। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इस तरह से सेक्शन निकालूंगी और आप देखिए करीब करीब मैंने सिक्स टू सेवन फॉइल्स इनके हेयर्स पे लगाया था। बहुत ही प्रोमिनेंट इनको highlights दिखना मतलब चाहिए था। तो इस तरह से आप देखिए कैसे हम निकालते हैं highlights की वीव। तो पतला सा पहले आपको सेक्शन निकालना है, एक स्लाइस हम ऐसे निकालेंगे और उसके बाद आपको एकदम ही फ्लैट इस तरह से पकड़ना है। ग्लव्स पहनना ज़रूरी है, ये पाउडर जो होता है ना आपके हाथों में अगर लगेंगी तो वहाँ से ना बहुत ज़्यादा इचिंग हो जाता है, तो आपको हमेशा ही ग्लव्स पहनना है। फॉइल्स हमने पहले ही कट करके रख लिया था।
और इस तरह से आपको लेना है टेल कम। जब भी आप highlights करते हो ना तो इस तरह के कम आप रखा करो और उससे ही आपको highlights करना है। फ्रेंड्स, मैंने highlights की बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हो किस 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 तरह से हम highlights कर सकते हैं, वीव निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ कम, जिससे मैं निकालूंगी वीव। और इस तरह से निकालना है, पतला पतला सेक्शन लेंगे, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं लेंगे क्योंकि इनके हेयर्स में सिक्स टू सेवन ही फॉइल्स में लगा रही हूँ, तो हाईलाइट जो है ना प्रोमिनेंट दिखना भी चाहिए। एक्स्ट्रा जो भी बेबी हेयर्स है हम उसको नीटली कम बैक कमिंग करेंगे इस तरह से और उसको फिक्स कर देंगे स्कैल्प के पास। और इस तरह से करने के बाद हम इस पर अप्लाई करेंगे जो हमने बनाया है प्रीलाइटनर, उसको अप्लाई करेंगे फॉइल्स लगाने के बाद। तो यहाँ पे आप देखिए इस तरह से अच्छे से आपको लॉक करना है और उसके बाद हम यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं अपना प्री लाइटनर। इस तरह से अप्लाई कर देंगे पूरे हेयर्स पे, इवनली अप्लाई करना है। थोड़ा सा आप नीचे भी लगाएंगे फॉइल्स पे क्योंकि नीचे के हेयर्स पे भी कलर आना, मतलब आ, कलर आना चाहिए। तो इस तरह से हमको लगाना है। और उसके बाद हम करेंगे फॉइल को रैप, और रैप करने के बाद हम निकालेंगे नेक्स्ट स्लाइस, जिस एक स्लाइस हम छोड़ेंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट स्लाइस निकालेंगे जिसमें जिसमें हम फिर से वीव निकालेंगे। आप बस तरीका को ध्यान से देखिए, आज मैं एकदम ही डिटेल में वीडियो बना रही हूँ। वीडियो शॉर्ट होगी लेकिन एकदम डिटेल होगी कि कैसे आप keratin के साथ highlights करोगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं प्री लाइटनिंग हम कर रहे हैं बालों पे। और जब भी आपके पास एकदम ही इस तरह के स्टबन बाल आए ना, एकदम ही कड़ा बाल आए, कर्ली बाल आए, तो आप हमेशा प्री लाइटनिंग करके कलर highlights करो, उससे आपकी highlights अच्छे से दिखेगी, प्रोमिनेंट दिखेगी। और अगर आप बहुत ही अच्छा कलर चाहते हैं आपके क्लाइंट तो ऐसे कर सकते हो, अगर नहीं तो आप direct high lifting colours use कर सकते हो। और उसके बाद हमने उस जो हमने किया था उस सेक्शन को हमने ऊपर किया, एक पतला सा सेक्शन आप देख सकते हैं हमने छोड़ा है। और उसके बाद मैं फिर से ले रही हूँ एक पतला सेक्शन और जिसमें से मैं फिर से वीव निकालूंगी। फ्रेंड्स इस प्रोसेस को हम कंप्लीट करेंगे पूरे पूरे हेयर्स पे और आप ध्यान से देखना कि कैसे हम कर रहे हैं। इसी तरह से आपको भी करना है, आप बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करना। और हाँ फ्रेंड्स, अगर यहाँ तक पहुँच चुके हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। मैं बहुत सारे इस तरह के वीडियोस जो पार्लर से रिलेटेड होती है आपके लिए लेके आती हूँ, फ्री में आपको सिखाती हूँ, बहुत ही डिटेल में बताती हूँ क्या करना है। beginners के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है इस तरह के वीडियोज़। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन को, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। इस तरह के वीडियोस जब आए ना आपको जब सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो आप बस देखो कि कैसे मैं कर रही हूँ।
तो इस तरह से हमारे पूरे सेक्शन कंप्लीट होती है। पीछे भी मैंने इस तरह से फॉइल लगा दिया है और अब हम यहाँ पे वेट करेंगे इनके हेयर्स को प्रोलाइट होने के लिए, कलर आने के लिए। तो यहाँ पे अकॉर्डिंगली आपको टाइम लग सकता है thirty to thirty five minute. जिस तरह के हेयर्स होंगे ना, जितने जिद्दी बाल होंगे उतना टाइम लग सकता है। यहाँ पे मुझे ना करीब करीब थर्टी थर्टी फाइव मिनट्स अराउंड लग ही गया था इनके हेयर्स पे कलर आने के लिए, क्योंकि हिना कोटेड hair है ये। उसके बाद हम यहाँ पे अपना कलर बनाएंगे। मैंने लिया है ट्वेल्व पॉइंट वन और ये मैट्रिक्स के कलर है। उसके बाद मैंने इसमें मिलाया है ट्वेंटी वॉल्यूम, क्योंकि हमने ऑलरेडी प्रोलाइट कर लिया है बालों को, तो आपको यहाँ पे वॉल्यूम जो है ना ट्वेंटी रखना है। तो ट्वेंटी मैंने यहाँ पे लिया। लिफ्टिंग हमें नहीं चाहिए, हमें डायरेक्ट कलर यहाँ पे डिपॉजिट करना है। इस तरह से हम मैंने ट्वेल्व पॉइंट वन लिया है। वन जो है हमारे येलो टोन जो भी आएगा ना उसको कट करेगा और बहुत ही प्यारा सा कपर टोन आएगा। तो इस तरह से मैं यहाँ पे ले रही हूँ और दोनों को मिक्स करूँगी। और मिक्स करने के बाद हम अब कलर बना मतलब मैंने कलर बना लिया है। और अब चलिए हम दिखाते हैं आपको इनके हेयर्स पे कलर जो प्री लाइटनिंग करने के बाद आई है उसे। तो फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हो मैंने चेक कर लिया था ऑलरेडी, इस तरह से इनके हेयर्स पे कलर आ गया है। पूरे सेक्शन पे हम बार बार फॉइल्स को खोल खोल के देखते हैं कि कलर आया है या नहीं। ये चीज़ ना आप hair टू hair वेरी कर सकता है, किसी के hair पे जल्दी आता है, किसी के hair पे लेट से आता है, अकॉर्डिंग टू hair टेक्सचर। ठीक है, आपको ये नहीं है कि इसमें फोर्टी मिनट्स लगेंगे तो लगेंगे। उसके बाद ना हमको यहाँ पे आप चाहे तो एक बाउल में पानी लेके सारे हेयर्स को पोंछ, मतलब अच्छे से जिस पे क्रीम लगाए ना प्रोलाइट ना, उसे हम अच्छे से पोंछ देंगे। या फिर आप इस तरह से टिश्यू लेके ना hair को अच्छे से हटा सकते हो, क्रीम प्री लाइटनर जो है उसे हटा सकते हो। मैंने बाउल में लिया था और उसके बाद मैं इस तरह से सारे कलर्स को रिमूव कर रही हूँ। सिमिलरली आपको पूरे हेयर्स में अच्छे से कलर रिमूव कर लेना है। बहुत ही लाइट हैंड से करेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं देंगे यहाँ पे। उसके बाद हम करेंगे कलर डिपॉजिट। तो यहाँ पे आप चाहे तो पूरे हेयर्स पे भी कर सकते हैं और चाहे तो बस इतने ही हेयर्स में, क्योंकि इनको पूरे हेयर्स का कलर नहीं चाहिए था, ग्लोबल भी नहीं चाहिए था इसके साथ, तो मैं बस highlights वाले जो हेयर थे ना जिसके मैंने फॉइल्स हटाए, उसमें ही जो मैंने कलर बनाया था उसको मैं इस तरह से अप्लाई करूँगी। बहुत अच्छे से कलर को अप्लाई करना है इमल्सीफाई करते हुए इस तरह से पूरे, मतलब जितने भी आपने कलर्स प्री लाइटनिंग किया है बालों को, उतने बालों को आप पकड़ेंगे और उस तरह से यहाँ पे कलर अप्लाई कर देंगे। बहुत इजी होता है फ्रेंड्स, आपको तो आराम से दिख रहा है ना यहाँ पे hair जो भी हमने प्री लाइटनिंग किया है, बस उसी सेक्शन को आपने लेना है और उसे अच्छे से कलर कर देना है डिपॉजिट। तो ये हो गया हमारा डिपॉजिट। पहले जो हमने किया था वो था प्री लाइटनिंग, तो आप ये तरीका भी कर सकते हो pre lightening and depositing highlights के लिए, या फिर आप डायरेक्ट ट्यूब से भी कलर लगा सकते हो। मैंने बहुत सारे highlights की वीडियो डाली है जहाँ पे मैंने डायरेक्ट ट्यूब से लगाया था। वो सारे केमिकल हेयर्स होंगे जिसपे हम डायरेक्ट ट्यूब यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हिना मेहंदी वाली hair है तो इस तरह के हेयर्स पे ना आपको थोड़ा सा प्री लाइटनिंग करने के बाद कलर जो है प्रोमिनेंट दिखता है। चाहे तो आप ट्वेल्व मतलब ट्वेल्व नंबर के सीरीज़ ले सकते हो मैट्रिक्स की, जो कि हाई लिफ्टिंग कलर्स होती है। लॉरियल की भी आप नाइन डबल ज़ीरो एस के साथ कर सकते हो, जो हाई लिफ्टिंग कलर्स होती है वो तुरंत आपके शेड को मतलब बहुत ही अच्छे से कलर वाइब्रेंट कर देता है। तो किसी भी कंपनी में आप हाई लिफ्टिंग कलर्स के साथ कर सकते हो अगर आपको प्री लाइटनिंग नहीं करना है, आपको क्लाइंट को नहीं करना है तो। क्यों, लेकिन प्री लाइटनिंग अगर आप थर्टी वॉल्यूम से करते हो तो आपके हेयर्स के लिए वो ज़रा भी हार्मफुल नहीं है, वो अच्छे से आप कर लेते हो। ज़्यादा हमको लिफ्टिंग चाहिए भी नहीं थी यहाँ पे, हम क्योंकि कॉपर टोन में बालों को कर रहे थे highlights. तो इस तरह से हो गया है हमारा कलर डिपॉजिटिंग। बहुत अच्छे से कलर करेंगे यहाँ पे डिपॉजिट। और यहाँ पे टाइमिंग जो है ना, आपको ज़्यादा वेट नहीं करना है, twenty two twenty five minutes में आराम से कलर आ जाता है, वो भी वेरी करता है, आप देख लो अपने टोन पे कितना कलर आ गया है। उसके बाद हम फिर से इनको रखने के बाद ले जाएंगे शैम्पू सेशन में। मैंने यहाँ पे किया है शैम्पू इनके हेयर्स को और फिर हमने किया है टावल ड्राई, क्योंकि हम अब करने वाले हैं ट्रीटमेंट, तो इसलिए मैंने यहाँ पे अच्छे से शैम्पू अप्लाई किया। मास्क नहीं अप्लाई करना है आपको, यही बहुत अच्छे से ध्यान रखिए, जब भी आप ट्रीटमेंट कर रहे हो मास्क नहीं अप्लाई करना है। तो मैंने बस शैम्पू किया था ताकि क्यूटिकल्स और अच्छे से ओपन हो जाए, एक ही बार मैंने शैम्पू किया। मैंने यहाँ पे लिया था कैराविटीएक्स का ट्रीटमेंट, जिसमें आपको keratin के साथ बॉटॉक्स भी मिलता है, तो keratin भी है आप मतलब होगा आपके हेयर्स पे, और बॉटॉक्स की जो अंदर से रिपेयर कर होती है ना बाल, वो भी आपके हेयर्स पे अप्लाई होगी। तो बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है ये।
आप कर सकते हो। मेरे क्लाइंट बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाइड रहती है जब भी मैं इसके इस मतलब सॉरी गाइस क्या बोल रही हूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा, जब भी मैं इस ट्रीटमेंट को करती हूँ। तो फ्रेंड्स इस ट्रीटमेंट को करने का भी ना अपना तरीका है। देखिए हर ट्रीटमेंट का अपना अपना तरीका है, चाहे आप keratin करें, बॉटॉक्स करें या नैनोप्लास्टिक कुछ भी आप कर रहे हो, तो इस तरह से आपको करना है। बस तरीका आपका सही होना चाहिए। मैं इसमें बहुत ही शॉर्ट में आपको दिखाऊंगी, लेकिन प्रोसेस पूरा दिखा रही हूँ। इस तरह से आपको सेक्शन लेना है पतला पतला। अब यहाँ पे तो क्यूटिकल्स ना बहुत अच्छे से खुले हुए हैं, क्योंकि हमने पहले प्रीलाइटनिंग करके डिपॉजिट किया था कलर, उसके बाद हमने एक बार शैम्पू भी किया। डबल शैम्पू करने का ज़रूरत नहीं है, वैसे keratin में हम डबल शैम्पू करते हैं, लेकिन यहाँ पे ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने पहले ही प्रीलाइटनिंग किया था। हेयर्स के क्यूटिकल ना अच्छे से ओपन है, तो जो भी हम ट्रीटमेंट करेंगे अच्छे से पेनिट्रेट करेगा। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे अप्लाई कर सॉरी गाइस, यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट को इस तरह से इमल्सिफाई करते हुए दो फिंगर की मदद से इस तरह से हम अप्लाई करेंगे, कम भी यूज़ करेंगे साथ साथ। इसी तरह से पूरे सेक्शन पे हम पतला पतला सेक्शन लेते जाएंगे और अप्लाई करते जाएंगे। वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी अगर मैं पूरे सेक्शन की आपको दिखाऊँ, तो बस आप इतना देखो कि कैसे पतला पतला सेक्शन लेना है आपको और पेनिट्रेट करते हुए बहुत अच्छे से इमल्सिफाई करते हुए दो फिंगर की मदद से एकदम प्रेस करके, साथ में आपको कम भी यूज़ करना है, इस तरह से ट्रीटमेंट लगाना है। और फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ट्रीटमेंट क्रीम बहुत भर भर के नहीं लगानी है, जैसे आप स्ट्रेटनिंग के क्रीम लगाते हो वैसा आपको नहीं करना है। ट्रीटमेंट क्रीम हमेशा हम इस तरह से डैबिंग मोशन में लगाते हैं, कम कम लगाते हैं, क्योंकि वो क्रीम जो है ना तेल की तरह पूरे hair से स्प्रेड होता है, तो वो अच्छे से आपके क्यूटिकल्स में चला जाता है, मतलब वहाँ तक पहुँच जाता है। बस आपको उतना ही करना है, इमल्सिफाई अच्छे से करना है। और देखिए अच्छे से आप क्रीम लगाओगे ना तो इस तरह का शाइन आता है, आप देख सकते हैं ना शाइन hair पे, बस इसी तरह का शाइन आता है जब आप क्रीम को अच्छे से इमल्सिफाई करते हुए लगाओगे। तो फ्रेंड्स मैं बहुत ही छोटी छोटी चीज़ आपको बताती हूँ जो शायद ही कोई बताता होगा। ये ही सारी छोटी छोटी टेक्निक जो होती है ना आपके काम को गुड से बेटर, बेटर से बेस्ट बनाता है। तो आपको इसी तरह से करना है। ये छोटी टेक्निक अगर आपको जानना है तो मेरा वीडियो पूरा पूरा देखना होगा, क्योंकि मैं हर वीडियो में कोशिश करती हूँ आपको टिप्स दूँ किस तरह से करना है, क्यों करते हैं, ये सारी टिप्स जो है आपको मेरी वीडियोस में मिलेगी, चाहे वो HAIRCUT की हो, मेकअप की हो या फिर किसी भी ट्रीटमेंट की हो, स्मूथनिंग की, मतलब जितने भी वीडियोस मैंने बनाए हर वीडियोस में आपको कोई ना कोई टिप तो मैं ज़रूर देती हूँ। तो इस तरह से आप देखिए लग रहा है ना हेयर्स बहुत ज़्यादा शाइनी, हाँ इसी तरह से आपको करना है। पूरे हेयर्स पे, पूरे सेक्शन पे हम इस तरह से अप्लाई करते जाएंगे। और फ्रेंड्स आप देखिए किस तरह से मैं कर रही हूँ, वीडियो लंबी हो जाएगी, बस आप मेरे टेक्निक को देखिए। यहाँ पर आपको ना ग्लव्स भी ज़रूर पहनना है, मास्क भी अप्लाई करना है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा जो है ना ये आँखों को भी चुभेगा और नाक पे भी इरिटेट करेगा आपको। तो इस यहाँ इसलिए यहाँ पे आपको मास्क पहनना ज़रूरी है क्योंकि इसमें keratin है तो keratin में आपको होता है फॉर्मल्डिहाइड नाम का एक केमिकल जो कि आँखों को और नाक को बहुत ज़्यादा इरिटेट करता है। तो आपको यहाँ पे ना मास्क ज़रूर पहनना है, हाथ में भी ग्लव्स ज़रूर पहनना है। और फ्रेंड्स एक बात मैं आपको बता दूँ, मैंने एक बार ना keratin किया था और keratin के बाद मैंने ग्लव्स नहीं पहना जब मैं ब्लो ड्राई करके उसे सुखा रही थी, तो मेरे नेल्स ना बहुत ज़्यादा दुख रहे थे और बहुत ज़्यादा वो केमिकल मुझे इरिटेट कर रहा था। काफ़ी दिनों तक, दो तीन दिनों तक मेरे नेल्स एकदम सूज गए थे। तो आप ऐसा कभी मत करना, जब भी आप keratin करने के बाद उसे ड्राई भी करते हो ना तो आप हमेशा ग्लव्स के साथ उसे ड्राई करना। अब जैसे ही मैंने keratin अप्लाई कर दिया पूरे हेयर्स पे, तो मैंने इनको छोड़ा था around thirty five minutes, thirty to thirty to thirty five minutes आप यहाँ पे छोड़ सकते हो। सॉरी गाइस, पता नहीं मुझे क्या हो रहा है आज। उसके बाद ना मैंने स्टार्ट कर दिया था इनके हेयर्स को ड्राई करना। तो ड्राई जो करेंगे ना, आपको ब्लो ड्राई करना है एकदम ही कूल ब्लो ड्राई से। यहाँ पे आपको हिट नहीं देना है। ग्लव्स देख रहे हो ना मैंने पहना है, आप भी पहनना, बिल्कुल भी स्किप मत करना है ग्लव्स। यहाँ पे आपको लगता होगा कि यहाँ पे बस ड्राई तो करना है, लेकिन नहीं, आपको ना यहाँ पे ग्लव्स एकदम ही ज़रूर पहनना है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे ड्राई कर रही हूँ मैं थोड़ा थोड़ा। आपको सबसे पहले आप ना हीट को एकदम लो करो, उसके बाद जब आधा फिफ्टी परसेंट ड्राई हो जाए उसके बाद आप मीडियम हीट में दो और उसके बाद आप पूरा फुल ब्लो ड्राई पे आप हेयर्स को ड्राई कर सकते हो। स्ट्रेट ब्लो ड्राई करेंगे पूरे हेयर्स पे। मैंने हेयर्स पे पूरे फ्लैट ब्रश से इस तरह से ब्लो ड्राई कर दिया। सेक्शन वाइज सेक्शन आपको करना है। मैं यहाँ पे बस पूरे हेयर्स को एक बार लेके दिखा रही हूँ और ये ना लास्ट वाला ब्लो ड्राई है। पहले आपको सेक्शन वाइज सेक्शन करना है, पूरे पूरे हेयर्स पे, आगे के हेयर्स, पीछे के hairs, hair to hair section, हर जगह आपको अच्छे से फुल हिट में ब्लो ड्राई कर देना है पैडल ब्रश के साथ। आपको राउंड ब्रश यहाँ पे नहीं यूज़ करना। और इस समय ना स्मोक बहुत ज़्यादा निकलता है, तो बी केयरफुल, आपको ना बहुत अच्छे से मास्क पहनना है, क्लाइंट को भी मास्क दीजिए पहनने को। और इस तरह से आपको करना है ब्लो ड्राई। देख सकते हैं आप, मैंने हर एक सेक्शन में कर रही हूँ और आप बाल देख सकते हैं कितना ज़्यादा हाइड्रेटेड लग रहा है। अब है नेक्स्ट प्रोसेस, जिसमें हम इस तरह से अब पतला पतला सेक्शन लेंगे। बहुत फाइन सेक्शन आपको लेते जाना है और उसके बाद आपको स्टार्ट करना है प्रेसिंग। तो प्रेसिंग करेंगे फ्रेंड्स, हर एक सेक्शन में कम से कम आपको 10 से 15 बार स्ट्रोक डालना ही डालना है प्रेसिंग की। और यहाँ पे जो स्मोक निकल रहा है उससे आपको ज़रा सा भी डरना नहीं है, क्योंकि ये स्मोक जो है ना, ये आपकी जो आपने क्रीम ट्रीटमेंट लगाई है उससे निकल रहा है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है बिल्कुल भी आपके बाल जल रहे हैं, ये सब कुछ नहीं होता है। ये बस ट्रीटमेंट जो हमने अप्लाई किया है उसमें उससे स्मोक निकलता है। तो यहाँ पे डरने की कोई बात नहीं है। यहाँ पे बस आपको अच्छे से मास्क लगाना है और बस अपने क्लाइंट को भी मार्क्स लगा दीजिए। बहुत अच्छे से फाइन फाइन सेक्शन लेते हुए आपको पूरे पूरे हेयर्स में करनी है प्रेसिंग। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि किस तरह से हम प्रेसिंग करते हैं। पहले ना आपको स्कैल्प के पास, जड़ के पास करना है अच्छे से बालों को स्ट्रेट, उसके बाद हम मीट में जाएंगे, उसके बाद हम नीचे के हेयर्स पे पूरा पूरा इस तरह से प्रेसिंग करेंगे। तो इस तरह से प्रेसिंग होती है। beginners को प्रेसिंग की बहुत ज़्यादा मतलब समझ होनी चाहिए, तो आप बहुत अच्छे से गौर से देखो कि प्रेसिंग कैसे करते हैं। यही मेन चीज़ है जो आपके किसी भी ट्रीटमेंट को लॉक करता है और उसका रिज़ल्ट भी अच्छा करता है। तो आपको प्रेसिंग देखो कैसे कर रहे हैं। पहले मैंने किया था जड़ के पास, उसके बाद हमने किया मिड लेंथ में, उसमें उसके बाद हमने किया नीचे, और फिर हम पूरे हेयर्स पे एक साथ करते हैं। तो इस तरह से आपको करना है प्रेसिंग। ऐसा नहीं कि आप पहले ही बीच में करो फिर नीचे, ऐसा नहीं चलता। आपको एकदम ही जैसे कायदे से करना है तो ही आपका रिजल्ट अच्छा आएगा। और बहुत अच्छा से सेक्शन लेते हुए आपको प्रेसिंग करने हैं पूरे पूरे हेयर्स पे। और स्ट्रोक तो आप देख ही सकते हो, एक हेयर्स पे ना हम कम से कम 10 से 15 बार स्ट्रोक देते हैं यहाँ पे। और इस तरह से करेंगे और फाइन फाइन सेक्शन लेते हुए पूरे हेयर्स पे कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि क्या करता है keratin treatment. Friends keratin treatment आपके बालों को स्ट्रेट नहीं करता है। अगर कोई भी बोले ना keratin Treatment से बाल स्ट्रेट होते हैं तो वो एकदम ही मिथ है। आपको ये बस ध्यान में रखना है कि अकॉर्डिंग टू टेक्सचर बाल स्ट्रेट होते हैं। अगर आपके बाल कर्ली है, वेवी टाइप है, तो आपके बाल forty to only forty to thirty to forty percent straight होगा, उससे ज़्यादा स्ट्रेट नहीं होगा ये। अगर आप सोचते हो स्ट्रेटिंग वाले स्ट्रेट, तो नो फ्रेंड्स, keratin नहीं करता है स्ट्रेटनिंग वाले स्ट्रेट। बस ये आपके hair से ड्राइनेस, फ्रीजीनेस को दूर करता है। अगर आपको ज़्यादा hair फॉल का प्रॉब्लम है तो वो भी कम से कम मतलब कर देता है। क्योंकि मेरी बहुत सारी क्लाइंट ऐसी है जो बोलती है स्ट्रेटिंग करने के बाद, मतलब सॉरी, keratin करने के बाद उनके hair फॉल्स कम हो गए हैं। तो मैं इस बात को मानती हूँ कि keratin के बाद ना hair फॉल कम होता है, क्योंकि बाल बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड हो जाती है, फ्रीजनेस कम होता है बालों में, ड्राइनेस कम होता है और बहुत ही सॉफ्ट लगता है, साइन आता है, मतलब बाउंस भी आता है, वॉल्यूम आता है बालों में। तो इसके साथ ना आपकी hair फॉल भी कंट्रोल होती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, keratin से बाल स्ट्रेट नहीं होंगे। बाकी आपके जो भी ब्रेकेज के प्रॉब्लम है, hair फॉल हो रहा है वो भी ठीक होगा। अगर आपके हेयर्स में फ्रिजनेस है, ड्राइनेस है, वॉल्यूम नहीं है, बाल बहुत पतला लग रहा है तो वो भी ठीक होगा। तो आपको इसी तरह से करना है keratin. और keratin की बहुत सारी बेनिफिट्स है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स है। अब लोग ना keratin की तरफ ज़्यादा वो हो रहे हैं, मतलब keratin ज़्यादा करवाना पसंद कर रहे हैं। अगर स्ट्रेटनिंग भी करवाते हैं तो उसके साथ भी keratin करवाते हैं, जिससे स्ट्रेटनिंग के रिजल्ट जो है ना वो काफ़ी बेटर आता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप करेंगे keratin. और बोटॉक्स तो है ही बालों को रिपेयर करने के लिए। तो इस तरह से हम करेंगे सेक्शन वाइज सेक्शन। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले जो highlights हो रखी है वो भी ज़्यादा खूबसूरत आ रही है, अब बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट दिखने लगेगा। जो हमने highlights किया था ना वो भी अब काफ़ी खूबसूरत लगेगा इस तरह से।
तो इस तरह से आप कर सकते हैं keratin और अपने क्लाइंट को बता दीजिए कि keratin से आपके बाल सॉफ्ट होंगे, ज़्यादा वॉल्यूम आएगा, फ्रिजनेस कम होगा, ड्राइनेस कम होगा। लेकिन ये कभी नहीं बोलना है कि keratin से बाल स्ट्रेट हो जाएंगे, क्योंकि नहीं होता है। इसके बाद हमने पूरे पूरे सेक्शन में किया था अच्छे से प्रेसिंग, एकदम फाइन सेक्शन लेते हुए। लास्टली हम अप्लाई करेंगे सीरम इनके हेयर्स पे इस तरह से पूरे हेयर्स पे अच्छे से सीरम लगाएंगे। और ये देखिए इनके हेयर्स काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था, बहुत ही प्यारा सा highlights दिख रहा था। मैंने बस सिक्स टू सेवन फॉइल्स मैंने लगाया था इनके हेयर्स पे, लेकिन आप देखिए कि highlights कितनी ज़्यादा दिख रही है। ऐसा लग रहा है कि पूरा ग्लोबल highlights हो रखा है इनके हेयर्स पे। तो इस तरह से अगर आप highlights करके देते हो, कम से कम फॉइल में भी बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेगी और साइन तो बहुत ही अच्छा मिलता है keratin के बाद, बहुत ही बाउंस आता है। पतले बाल में keratin कर दिया जाए ना, बहुत ही ज़्यादा ऑसम रिजल्ट आता है। और फ्रेंड्स, इस तरह से करने के बाद ना आप अपने क्लाइंट को बोलोगे जो भी स्ट्रेटनिंग वाली प्रिकॉशंस होती है ना, इनके बालों को पसीना नहीं आने देना है आफ्टर फोर्टी एट आवर्स तक, जब तक हम उनके हेयर्स को वॉश नहीं करेंगे तब तक बालों में पसीना नहीं आने देना है, पानी नहीं लगाना है, बालों को क्लच नहीं करना है, किसी तरह से कान के पीछे नहीं करना है। ये प्रिकॉशंस रखता है, रखना है फोर्टी एट आवर्स तक। और जब आफ्टर फोर्टी एट आवर्स ये आएंगे ना, तो हम इनके करेंगे सबसे पहले स्ट्रेटनिंग, पूरे हेयर्स पे करेंगे स्ट्रेट, एकदम प्रेसिंग करेंगे पूरे हेयर्स पे फाइन फाइन करके। उसके बाद हम करेंगे इनके keratin के शैम्पू, मास्क, कंडीशनर और फिर हम लगाएंगे सीरम। तो इस तरह से हमारी कंप्लीट होगी प्रोसेस keratin की। और आप देख सकते हैं जो रिज़ल्ट आया था ना, एकदम ही ऑसम वाला रिज़ल्ट आया था। और इसको वॉश करने के बाद भी बहुत ही प्यारा सा रिज़ल्ट आया था, बहुत ही अच्छा साइन आया था इनके हेयर्स पे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत ही हेल्पफुल रही होगी ये वीडियो। जो beginners है, कैसे करेंगे keratin, कैसे करेंगे highlights इस तरह के हेयर्स में, एक कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन वीडियो ये था। I hope कि आपको पसंद आई होगी। जो भी beginners हैं, कैसे करना है, उनके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा ये वीडियो। तो उम्मीद करती हूँ कि आप भी सब्सक्राइब करके जाओगे मेरे चैनल को, क्योंकि इस तरह के वीडियोस, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में लेके आती रहती हूँ, चाहे वो मेकअप से रिलेटेड हो, चाहे किसी भी ट्रीटमेंट से रिलेटेड हो, या फिर मेरे हॉल के वीडियोस हो। फ्रेंड्स, आप भी प्लीज़ सब्सक्राइब करके कमेंट करके मुझे ज़रूर मोटिवेट करना और बताना कैसी लगती है वीडियो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and जय माता दी friends. See you soon in the next video and thank you so much for watching my video.